नमस्कार साथियों मैं हूँ विमल सर और आप सभी का स्वागत है सीजी जॉप एजूकेशन के आफिसल यूटूब चेनल पर साथियों सीटेट डिसंबर 2023 के आवेदन की प्रक्रिया चल रही है और 23 तरिक तक आवेदन होना है प्राप्त जानकारिक्यानुसार रायपूर, बिलासपूर और दुर्ग संभाग में 135 परिच्छा का सेंटर बनाया गया है जिहां साथियों इसी पर मैं बात करूँगा पूरे विस्तार से मैं बात करूँगा सीटेट देने वाले साथियों के लिए ये जरूरी वीडियो है, जानने के लिए अती आवस्यक वीडियो है तो आई हम इस वीडियो के सुरुआत करें तो साथिन नए होंगे हमारी यूट्यूप चैनल को सब्सक्राइब कर लेगे जैसा कि ये पेपर कटिंग आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, सीटेट को लेकर है तो जनवरी में होगी परिक्षा आप सभी जान रहे हैं 21 जनवरी 2013 को सीटेर की परिक्षा होना है प्रदेश में तीन समेश 135 सहरों में बनेंगे परिक्षा केंद्र आप सभी जान रहे हैं कि 135 सहर में परिक्षा केंद्र बनाये जा रहे हैं अर्थात जो है देख पा रहे होंगे यहाँ पर complete details केंद्री माध्मिक शिक्षा बोर्ड की ओर से आउजित की जाने वाली जो सीटेर की परिक्षा है इस बार दिसंबर के बजाय जनवरी में होगा पहले यह परिक्षा जुलाई और दिसंबर में होती थी लेकिन अब 21 जनवरी 2024 को यह जो परिक्षा है आयजित होगा पेन और पेपर मोड के माध्यम से अर्थात आप लाइन पेपर होगा परिच्छा सेंटर में जा करके आपको आपले मोड में पेपर देना होगा रायपूर बिलासपूर और दूर्ग समेत केवल 135 सहरों में ही यह जो परिच्छा होगी 135 सहर नहीं है 135 परिच्छा केंदर है 3 सहर है ठीक है रायपूर बिलासपूर दूर्गतीन सहरों में 135 परिच्छा केंदर बनाये गए हैं केवल 135 है और मैं आपको ये भी बता दो साथियों इसके पहले अर्था जब 20 अगस्त 2023 को पेपर लिया गया था तो 184 सहरों को परिच्छा केंदर बनाया गया था और इस बार 49 सहरों के अर्थात 49 परिच्छा केंदर को काट दिया गया है और काट करके केवल और केवल 135 परिच्छा सेंटर पर ही सभी कैंडिडेट्स को पेपर देना होगा 23 नवंबर तक आवेदन करने की प्रक्रिया निर्धारित की गई है जिसके लिए आवेदन की प्रक्रिया चल रही है और मैं आपको ये भी बता दू आप लाइन मोड में आवेदन होना है पेन के माध्यम से OMR सिट को आपको गोला करना है इसके पहले जितनी भी परिक्षा OMR की जाती थी वो आउन लाइन मोड में कम्प्यूटर बेश जिसे हम CBT कहा जाते थे कम्प्यूटर बेश टेस्ट के माध्यम से पेपर OMR की जाती थी लेकिन अगस्त 2023 से अब पुना आपलेन मोड में परिक्षा संचालित की जा रही है 23 जुलाई परिक्षा जो है अगस्त में संपन्न होई थी अब उसके बाद में दिसम्मर 2023 की जो परिक्षा है जनवरी 2024 में संपन्न होगी तो जो साथी परिच्छा की तैयारी कर रहे हैं सीटेट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये अती आवस्यक वीडियो था जो कि बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो था आप सभी के लिए जानना ये बहुत ही जरूरी था कि केवल 135 परिच्छा केंदर ही जो है सभी सीटेट एस्पिरेंट जो कैंडिडेट है उनके लिए बनाया गया है सिभी एसी की तरब से फिराल इस वीडियो में इतना ही साथियों जो नए होंगे भाई हमसे जुड़े रहें तक सीटेट से जुड़ी हुई जो भी अपडेट हमें प्राप्त होती है हम सीजी आप एजुकेशन के अफिसियल यूटूब चैनल से ही जुड़ें क्योंकि अफिसियल यूटूब चैनल से ही आपको सही और सथिक जानकारी मिलती रहेंगे फिर आल इस वीडियो में इतना ही विमल सर को इसाज़त दिजिये जुड़े रहें हमारे साथ सीजी जाप एजु